नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज से नीट का एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया है। आज से शुरू हो गया है नीट परीक्षा, जो कि जून में होने वाला था, जुलाई में होने वाला था, लेकिन अब फाइनली 13 सितंबर यानी आज से स्टार्ट होने वाला है। तो ये वीडियो उन पेरेंट्स के लिए भी है और बच्चे के लिए भी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैं बता दूं आपको कि पेरेंट्स के मन में ये विचार है कि बच्चे को अगर एग्ज़ाम देने भेजा जाएगा बाहर तो उन्हें कोरोना की चपेट में आ सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सरकार पूरी तरह से चाक चौबंद बनाई हुई है। मैं बता दूं आपको बहुत कुछ चेंजेस हुआ है, जैसे कि इस बार टोटल संख्या आ, मतलब लगभग 16 लाख रजिस्ट्रेशन हुए थे नीट एग्ज़ाम के लिए, और उसमें से मैं बता दूं आपको कि पहले जो स्थिति थी कि 2500 केंद्र बनाए गए थे, सेंटर बनाया गया था एग्ज़ाम के लिए, लेकिन अब उसे बढ़ा करके अड़तीस, साढ़े अड़तीस सौ कर दिया गया है, यानी लगभग 1500 बढ़ा दिया गया है, 1300 1500 बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तों बड़ी मतलब कह सकते हैं कि ये सरकार का बड़ा कदम है बच्चे लोगों के लिए, पेरेंट्स के लिए, कि वो अब चिंता बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि सरकार पूरी तरह से है। और भी मैं एक बहुत इम्पोर्टेंट बात बता देता हूँ, शायद उन पेरेंट्स को भी अच्छा लगेगा कि एक क्लासरूम में 24 बच्चे का सीट होता था, अब उसे घटा करके 12 कर दिया गया है, यानी कि आधे से ज़्यादा घटा दिया गया है। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है माता पिता के लिए, क्योंकि अब निश्चिंत होकर के वो अपने बच्चे को मतलब भेज सकते हैं बाहर। साथ ही बहुत सारे गाइडलाइंस भी दिए गए हैं कि बच्चे को मतलब मास्क लगा करके जा सकते हैं, सैनिटाइज़ किया जाएगा बच्चे का जब इस सेंटर में इंटर होंगे। तो ये बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन है, छोटी इन्फॉर्मेशन लेकिन बड़ी काम की चीज़ है। इसलिए मुझे लगा कि आज एग्ज़ाम देने से पहले बच्चे को ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, उन बच्चे को भी देखना चाहिए ताकि बच्चे को भी पता चले कि वो जहां जा रहे हैं वो पूरी तरह से सुरक्षित है। तो सरकार ने साथ ही स्पेशल कुछ मेट्रो जो मेट्रो सिटीज़ है वहाँ पे भी उन बच्चों के लिए आज मेट्रो का भी व्यवस्था किया गया है। बहुत जगह बहुत जगह कुछ स्पेशल ट्रांसपोर्ट भी लाए गए हैं जिससे बच्चे को कोई भी दिक्कत ना हो सेंटर तक पहुंचने के लिए। तो ये काफ़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन है माता-पिता के लिए भी और बच्चे के लिए भी। तो कोई घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, सरकार आपके साथ है, देश आपके साथ है। तो जा कर के आप एग्ज़ाम दो, क्योंकि कोरोना अभी जाने वाला बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए हमें आगे बढ़ना चाहिए। अगर कोरोना की वजह से हम लोग बहुत कुछ अगर बंद कर दिया जाए तो देश ठप हो जाएगा, जैसा कि हम लोगों ने देखा। तो इसको बढ़ाने के लिए कि हम लोगों को खुद आगे बढ़ना चाहिए, सुरक्षित रहना चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना चाहिए, ये सब कुछ खुद ही करना पड़ेगा। और सरकार जो वहाँ के जिस सरकार हो, जो भी सरकार हो, राज्य सरकार हो, उन सभी का हेल्प भी करना चाहिए। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कर देना, SHARE कर देना। साथ ही आप मेरे चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE जरूर कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना, ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।